हेलो स्टूडेंट्स, आज हमारी जो कहानी है बेसिकली इसका नाम है night of the scorpion. So today we are going to have the story of night of the scorpion. Basically it's a poem. मैं आपको इसको नरेट करने वाला हूँ एक कहानी की तरह से। बेसिकली गाइज थोड़े बेसिक्स जानते हैं कि ये पर्टिकुलर कहानी बिच्छू की रात, अगर हम हिंदी में देखें तो ये बिच्छू की रात basically, uh, has been composed by Nissim Ezekiel. He was a great Indian English poet and सबसे बड़ी बात है कि he was a Jewish, वो एक यहूदी थे। सो गाइज हम देखते हैं कि he was born in Bombay और सबसे बड़ी बात है कि he is a Padma Shri awardee, इनको पद्मश्री मिला है and also he got the Sahitya Akademi award, और वो भी किसके लिए? Latter day Saints. Latter day Saints के लिए इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड 1983 में प्रोवाइड किया गया, 2004 में उनकी डेथ होती है। तो गाइज देखते हैं कि ये पर्टिकुलर कहानी बिच्छू की रात यानी night of the scorpion basically किसके ऊपर बेस्ड है। तो बच्चों यहाँ पे देखते हैं रिफ्लेक्टिव एक पोएम है, means if you see the mood वो कैसा है, रिफ्लेक्टिव मूड है और बेसिकली ये मदर्स लव पे बेस्ड है कि माँ का प्यार कि, किस तरह से सेल्फलेस होता है। यानी अगर हम इस पूरे वर्ल्ड को देखें तो everything we would see selfish है, सारी दुनिया सेल्फ, अ, सेल्फिश चीजों पे चल रही है, बट पेरेंट्स का लव एंड स्पेशली मदर का लव वो बच्चों हमारे लिए सेल्फलेस होता है। तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी को, इस पोएम को, night of the scorpion. Nissim Ezekiel शुरू करते हैं, I remember that night when my mother was bitten by the scorpion, यानी कि वो उस रात को याद करते हैं जिसमें उनकी मदर को एक बिच्छू ने काट लिया था। सबसे बड़ी बात मैं बता दूं कि गाइज ये पर्टिकुलर पोएम 8 स्टेंजाज में है और 47 टोटल लाइंस हैं, और सबसे बड़ी बात है फ्री वर्स में है। अब अगर बच्चों हम फ्री वर्स की बात करें तो free verse basically iambic pentameter lines हैं, अनराइम्ड हैं। अब देखो आयम्बिक पेंटामीटर लाइंस अगर अनराइम्ड है तो ये बच्चों ब्लैंक वर्स है, लेकिन अगर यहीं पे मीटर भी हट जाए, यानी कि मीटर का हम कोई ध्यान ही ना दें, मीटर भी वहां पे नहीं है, तो ये फ्री वर्स बन जाता है। तो मीटर का ही डिफरेंस ब्लैंक वर्स और फ्री वर्स के बीच में है। तो ये पोएम आपकी किसमें लिखी गई है, फ्री वर्स में। तो शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें। यहाँ पे निसीम इज़ेकियल अपने ही घर की बात बताते हैं और यहाँ पे रिफ्लेक्टिव मूड में वो क्या-क्या बताते हैं कहानी। कहानी बच्चों एक, अ, शाम की है, एक रात की है, जब लगभग 10 घंटे से बारिश हो रही थी। तो लगातार बारिश हो रही है, इट्स रेनिंग, और उस रेन में एक बिच्छू वहां पे रिफ्यूजी के तौर पे आता है, शरण लेता है। और जो वहां पे खाना बनाने वाली किचन थी वहां पे, अ, एक शैक है, काहे की शैक है, राइस की, तो चावलों की थैली के नीचे बैठ जाता है। अब भाई मदर है, बच्चों के लिए खाना बनाएंगी, तो मदर आती हैं और खाना बनाने के लिए जैसे ही शैक उठाती हैं वो एकदम से उनको बाइट कर लेता है। तो बिच्छू का काटना था, आप जानते हैं बिच्छू के काटने से जबरदस्त दर्द होता है।
तो mother had been in pain, तो पूरी तरह से वो पेन में, सिवियर पेन में चली जाती हैं। अब बच्चों जैसे ही वो काटती हैं तो ऑब्वियसली पूरी सोसाइटी आसपास है, उनकी पड़ोस हैं, आस पड़ोस हैं, पीजेंट्स हैं, और बेसिकली वो पीजेंट्स कैसे हैं वहां पे दिखाया गया, घेटोज वर there. घेटोज का मीन्स यहाँ पे दिखाया गया यहूदी जो बस्तियां होती हैं बॉम्बे में अगर हम देखें तो वो एक, अ, अ, जो पर्टिकुलर एरिया उनका होता है वो घेटोज कहलाता है, बड़ा कंजेस्टेड सा जहाँ पे लोग रहते हैं ज्यूइश। तो वे सब आते हैं। अब यहाँ पे जबरदस्त चीजों को, इमेजरी को, फिगर्स ऑफ स्पीच को यूज करते हैं नसीम इज़ेकियल ये बताने के लिए कि peasants were like, peasants were like unwanted flies. Unwanted flies की तरह से वो वहां पे आते हैं, जैसे फ्लाइज हमारे घर में अनवांटेड रूप से आ जाती हैं, और बच्चों वो अपना उपचार शुरू कर देते हैं। सबसे पहले तो वो देखते हैं कि भाई किसने काटा है, आ, बिच्छू ने काटा है, तो उनका एक पर्टिकुलर ऑर्थोडॉक्सी इसके पीछे है कि एट the very first हमें बिच्छू को पकड़ना चाहिए, क्योंकि बु-, बिच्छू जितने भी कदम चलेगा, ये सारी की सारी लाइंस वहां पे आप देख सकते हैं कि the steps it would move, uh, there would be more pain, मतलब कहने का कि जो पॉइजन है that would spread inside the blood, वो ब्लड में फैल जाएगा और उससे मदर को ज्यादा दर्द होगा। तो बच्चों इस वजह से वो ढूंढते हैं, लेकिन वो कहीं नहीं मिलता, क्योंकि बिच्छू हैज लेफ्ट, वो अपना काम किया है उसने और वो चला गया। बिच्छू को बच्चों यहाँ पे कैसे दिखाया गया है, it has been shown like the villain, इसको विलेन, एक इविल स्पिरिट शो किया गया है। तो बिच्छू अपना चला जाता है। अब उसके बाद वो क्या करते हैं, जब नहीं मिलता तो वे क्या करते हैं, काफी मंत्र पढ़ते हैं उसको पैरालाइज करने के लिए, लेकिन कुछ भी नहीं होता। अब वो मदर के चारों तरफ बैठ जाते हैं, मदर बीच में है, लेटी हुई है और वो दर्द में तड़फ रही है। वे बहुत सारी चीजें कहते हैं, लाइक they से कि she is cleaning her sins in the past, जो पास्ट में उसने पाप किए हैं उनको, उनको, उनको धुल रही है या फिर वो क्लीन हो रहे हैं, ऐसी ऐसी चीजें जो कि इरिटेट करते हैं कहीं ना कहीं नसीम इज़ेकियल यानी कि पोएट को। पोएट कहता है कि ऐसी चीजें होती हैं और आप उन्हें रोक भी नहीं सकते। और बहुत सारी चीजें वो, अ, मंत्रास चैंट, अ, चैंट करते हैं और काफी कोशिश करते हैं। एक तरफ हम देखें तो वो कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहे हैं, they are helpful, but उनके लिए क्या है बच्चों, वो इरिटेटिंग लाइक अनवांटेड फ्लाइज। और यहाँ पे जो बिच्छू था उसको बच्चों कैसे दिखाया गया, डायबोलिक टेल वाला, यानी कि a villain, uh, an evil spirit with a diabolic tail, यानी कि इमेजरी यहाँ पे है। अब इसके बाद क्या होता है, काफी देर हो जाती है। फादर, अब अपने फादर को निसीम इज़ेकियल कैसे प्रेजेंट करते हैं, एक, आ, स्केप्टिकल पर्सन की तरह से, एक रीजनेबल पर्सन, एक, आ, रैशनल पर्सन। और वो रैशनल क्या करते हैं, वो बच्चों थोड़ा सा साइंटिफिक चीजों की तरफ जाते हैं, पैराफिन लेते हैं यानी कि मोम लेते हैं, उसको लगाते हैं, कुछ हर्ब्स यूज करते हैं, कुछ दवाई का यूज करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनका दर्द कम हो या जहर का असर कम हो। लेकिन बच्चों कुछ भी नहीं होता। अब सारी चीजें वहां पे होती हैं और उसके बाद लगभग it, comes up to 20 hours later. तो 20 आवर्स के बाद में मदर खुद ब खुद ठीक हो जाती है, क्योंकि वो जो पॉइजन है अब उसका असर बच्चों कम हो जाता है। तो जब हम 20 घंटे बाद देखते हैं कि मदर का पॉइजन का असर कम हो गया है, अब वो ठीक महसूस कर रही है, उठ के बैठ जाती है, तो अब आप देखें यहाँ पे मदर क्या कहती है। मदर सेज, वर्ड्स देखें आप यहाँ पे कि thanks the scorpion bit me, thanks a lot to God के scorpion bit me and spared my children. ये लाइन आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसका कहना है कि बहुत अच्छा हुआ कि बिच्छू ने मुझे काटा और मेरे बच्चों को छोड़ दिया, यानी कि मदर का लव कितना सेल्फलेस है वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो यही पूरी तरह से यहाँ पे कहानी है नाइट ऑफ the scorpion, और ये बच्चों माँ की ममता पे बेस्ड है। सो होप कि आपको ये समझ में आई है और ये आपको अच्छी लगी होगी। तो आप इसमें कमेंट्स करें बच्चों, आप इसको शेयर करें और मुझे बताएं कि इसमें और क्या इंप्रूवमेंट्स हो सकते हैं। Thank you so much कि अर्लियर जो हमने कहानी बताई है उनमें आप बच्चों ने इंटरेस्ट लिया है। तो इसी तरह से करके इसमें जो फैक्ट्स हैं बच्चों वो भी हैं और इसमें कहानी भी है। So thank you so much for today.